आज के इस वीडियो में हम लोग जीएसटी में जो Offline utility है उसको यूज करके हम लोग इनवॉइसेस को upload करना सीखेंगे। मतलब ये होता है कि क्या होता है कि अगर मान लीजिए आप टैली में डेटा आपका नहीं है, आप टैली से एंट्री करके वहाँ सारा डेटा नहीं है, आप टैली यूज नहीं करते हैं। आप क्या किए, जितना भी बी टू बी इनवॉइसेस है सारा एक्सेल में आप बुक करके रखे हैं। तो उस केस में क्या है, एक एक करके दो चार इनवॉइस रहे तो तो मैनुअल ऐड करना कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है। लेकिन अगर सौ डेढ़ सौ इनवॉइसेस एक्सेल में है तो उसको एक बार में कैसे हम लोग ऐड करेंगे, तो उस चीज़ को आसान करने के लिए जो डिपार्टमेंट है वो हम लोग को एक Offline utility प्रोवाइड किए हुए है। उस Offline utility को हम लोग देखेंगे कैसे हम लोग upload करें। जैसे कि देखने वाला बात यह है कि मेरे पास इतना सारा ये इनवॉइसेस है, ठीक है, जनवरी का इनवॉइसेस है, पूरा का पूरा ये इनवॉइस है। इसको अब हमको पूरा upload करना है कहाँ पे, पोर्टल पे। तो यहाँ पे हम लोग को डेटा प्रिपेयर करना है एक तरीके से क्या रखना है, सबसे पहले इनवॉइस डेट है, उसका नाम है पार्टी का, इनवॉइस नंबर है, जीएसटी नंबर है, प्लेस ऑफ सप्लाई रख लेना है, इसी के बेस पे C G S T, S G S T, I G S T जो कैलकुलेट होता है इसी के बेस पे होता है। इनवॉइस नंबर रख लेना है, टैक्सेबल वैल्यू रखना है, रेट रखना है, C G S T, S G S T, I G S T automatic calculate हो जाएगा। वो चीज़ वहाँ आपको फिल नहीं करना है utility में। नेक्स्ट यहाँ पे एक क्वेश्चन ये आएगा कि यहाँ पे ध्यान आपको ये रखना है कि मान लीजिए कोई एक इनवॉइस है, ठीक है, कोई एक इनवॉइस है जो कि उसमें दो रेट वाला था, तो उसमें हम लोग यहाँ पे कैसे एडजस्ट करेंगे। तो देखिए सेम नेम सेम डेट रहेगा, सेम नेम रहेगा, सेम इनवॉइस नंबर रहेगा, same GST number, same place of supply, invoice value same रहेगा, टैक्सेबल वैल्यू चेंज हो जाएगा, टैक्स रेट अलग अलग हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको आ, सारा डेटा तैयार कर लेना है। उसके बाद क्या करना है, आपको जीएसटी पोर्टल पे जाना है। जीएसटी पोर्टल पे जाने के बाद आपको डाउनलोड्स में जाना है, डाउनलोड Offline टूल्स में जाना है, रिटर्न Offline जो दिख रहा है ना यहाँ पे, इसको डाउनलोड करना है। इस पे आपको क्लिक करना है। ये डाउनलोड पे जैसे क्लिक करिएगा तो ये एक Offline utility जो है वो आपके पास ये डाउनलोड हो जाएगा। अब इसको क्या करिए, इसको एक्सट्रैक्ट करिए। इसको एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपको एक utility मिलेगा, वहां पे हम लोग देखते हैं कि क्या-क्या मिल रहा है हम लोग को। इसको यहाँ से एक्स करके यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे आके यहाँ पे पेस्ट करते हैं और इसको एक्सट्रैक्ट करते हैं। एक्सट्रैक्ट पे क्लिक करना है, ये एक्सट्रैक्ट हो गया। अब ये एक्सट्रैक्ट जब होगा तो आपके सामने यहाँ पे ना ये बहुत सारा दिखेगा। यहाँ पे ये देखिए सेक्शन वाइज है। सेक्शन वाइज क्या है कि अगर आप यहाँ पे रिटर्न डैशबोर्ड में जाइएगा तो आपको यहाँ पे बहुत सारा टेबल मिलेगा जो हम प्रीवियस वीडियोस में सबको बता चुके हैं कौन सा टेबल किस लिए है, बी टू बी वाला, बी टू सी। तो इसी तरह से जितना भी वहाँ पे सेक्शंस है उसी के अनुसार से सी एस वी फोल्डर बनाया गया है वहाँ पे, ठीक है। हम लोग को यहाँ पे देखिए, जैसे कि मान लीजिए हम लोग GSTR 1 में अंदर, अगर अंदर जाइएगा तो आपके पास क्या है कि अगर मान लीजिए ये बी टू बी इनवॉइसेस है, यहाँ का डेढ़ सौ इनवॉइस है, इसका इसका तो इस तरह से हमको क्या करना होता है कि आपको देखना होता है और सारा का सारा इसी तरह से यहाँ पे अगर आप अंदर जाइएगा तो यहाँ पे GSTR one में देखिए यहाँ पे सारा जितना भी वहाँ टेबल है सबका एक अलग अलग बनाया हुआ है। जैसे देखिए B to B S C J D तो उसी तरह से ये हो गया। तो इस तरह से सारा का सारा जो है वो बनाया हुआ है। तो यहाँ पे सारा टेबल यहाँ पे है, उसी तरीके से यहाँ पे सारा का सारा जो सीएसवी फ़ाइल यहाँ पे बनाया गया है। इसमें डेमो डेटा भी है, आपको यहाँ पे फिल करना है, इसी को वहाँ पे एक्सेप्ट करना है। देखिए होता क्या है कि मान लीजिए हम लोग के पास तो एक्सेल में है, लेकिन अगर आप इसको एक्सेप्ट करिएगा तो पोर्टल इसको नहीं समझेगा। पोर्टल को चाहिए जेएसएन फ़ाइल में। तो इसलिए हम लोग को utility का जरूरत पड़ता है कि इस इस जो एक्सेल वाला सीट है इसको with the help of utility ये जेएसएन में कन्वर्ट हो जाएगा, जेएसएन से हम लोग को पोर्टल पे आ जाएगा। तो हम लोग को क्या करना है, नॉर्मली अब हम लोग को क्या करना है, यहाँ पे जाना है और हम लोग को जो बी टू बी वाला है इसको हम लोग को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे देखिए डेमो डेटा दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ पे बताया हुआ है। देखिए इसको फील करते समय आपको दो तीन चीज ध्यान रखना होगा कि ये जो फॉर्मेटिंग ऊपर में डेमो दिया गया है ना, इसी तरह से जो भी जहां पे जैसे है आपको उसी तरीका से पूरा डेटा जो फील करना है। डेट का फॉर्मेट यही होना चाहिए, पूरा फॉर्मेटिंग सेम होना चाहिए। तो चलिए हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहले इसको हम लोग डेमो के टाइप में हम लोग ऊपर कुछ नहीं करते, नीचे से फिल करते हैं, ऊपर में फिर डिलीट कर देंगे। तो जैसे सबसे पहला क्या है, इसको जीएसटी नंबर चाहिए। तो जीएसटी नंबर आप यहाँ पे आ जाइए, ठीक है, जीएसटी नंबर यहाँ से आ जाइए, पूरा सेलेक्ट करिए और इसको कॉपी करके यहाँ पे आप पेस्ट कर दीजिए, कंट्रोल ऑल्ट भी करिएगा, वैल्यू से पेस्ट कर दिए। नेक्स्ट क्या चाहिए, नाम चाहिए, ठीक है, तो नाम में आ जाएंगे, नाम को यहाँ से कंट्रोल शिफ्ट करके पूरा सेलेक्ट कर लिए और सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल ऑल्ट भी करके वैल्यू करेंगे और यहाँ पे पूरा आ जाएगा। नेक्स्ट आपको क्या चाहिए, इनवॉइस नंबर चाहिए। तो इनवॉइस नंबर के लिए आपको क्या करना है, सारा इनवॉइस नंबर सेलेक्ट कर लेना है। सारा इनवॉइस नंबर सेलेक्ट करने के बाद आपको कंट्रोल ऑल्ट भी करके यहाँ पे वैल्यू करके आपको यहाँ पे इनवॉइस नंबर डालना है। फिर आपको डेट डालना है, ठीक है। नेक्स्ट आपको क्या करना है, डेट डालना है। कंट्रोल शिफ्ट करके पूरा डेट सेलेक्ट करिए, कंट्रोल सी, यहाँ पे डेट में आके कंट्रोल ऑल्ट भी करके वैल्यू पुट करिए। वैल्यू पुट करिएगा, देखिए इस तरह से हो गया। अब इसको हमको चेंज करना है, ये तो लेगा नहीं, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है, इसको फॉर्मेट पेंटर करिए। फॉर्मेट पेंटर करने के बाद आपको यहाँ पे टोटल जो है ये सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पे इसको इंप्लीमेंट कर दीजिए। तो ये चीज़ आपका आ गया। फिर क्या बोलता है, इनवॉइस वैल्यू बोलता है, तो आपको इनवॉइस वैल्यू यहाँ पे सारा का सारा सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे इनवॉइस वैल्यू सेलेक्ट कर लीजिए, सेलेक्ट करके कंट्रोल सी करिए और यहाँ पे क्या करना है, कंट्रोल ऑल्ट we करना है, we for value, ठीक है, ये आ गया। नेक्स्ट आपका place of supply, place of supply जैसा दीजिएगा उसी के बेसिस पे C G S T, S G S T, I G S T जो है वो कैलकुलेट करता है। तो आपको यहाँ पे प्लेस ऑफ सप्लाई सारा सही है, जीएसटी नंबर से पता चल जाएगा आपको। कंट्रोल ऑल्ट we करके वैल्यू पुट कर दीजिए यहाँ पे प्लेस ऑफ सप्लाई में। यहाँ पे आरसीएम जो है, अगर आरसीएम है तो यस कर दीजिए, नहीं है तो कंट्रोल ये करके कॉपी करके यहाँ पे पूरा का पूरा आप जो है पेस्ट कर दीजिए यहाँ पे।
तो इस तरह से हम लोग क्या किए यहाँ पे, ये आपका आरसीएम वाला स्टेटस, इस केस में एक भी आरसीएम वाला बिल नहीं है तो हम लोग को क्या करना है, यहाँ पे कंट्रोल we कर देना है। तो ये हो गया। Applicable percentage of tax rate, इसको कुछ नहीं करना है। अब देखिए यहाँ पे बहुत सारा इनवॉइस का टाइप होता है, ठीक है, रेगुलर इनवॉइस, एसईजेड इनवॉइस। तो आपको क्या करना है, रेगुलर है आपके केस में तो रेगुलर का कॉपी करिए और यहाँ पे आके पेस्ट कर दीजिए सारा का सारा, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पे हम लोग ये पेस्ट कर दिए। नेक्स्ट आपका देखिए यहाँ पे ये जो जीएसटी नंबर है ना, ये ई कॉमर्स ऑपरेटर, अगर मान लीजिए ये जो बिल है, मान लीजिए कोई एक बिल है, एक बिल है, ये हम लोग ई कॉम मतलब ई कॉमर्स वेबसाइट के थ्रू या अमेजॉन या फ्लिपकार्ट के थ्रू बेचे हैं, तो अमेजॉन या फ्लिपकार्ट का जो भी ये जीएसटी नंबर होगा उसके थ्रू उसका नंबर यहाँ पे डालना पड़ेगा, ठीक है। तो नहीं है तो नो करना है। अब यहाँ पे रेट डालना है, रेट आपको क्या करना है, प्रॉपर रेट जो है वो कॉपी कर लीजिए यहाँ से, ठीक है। रेट कॉपी करिए और यहाँ पे रेट को कंट्रोल ऑल्ट we करके वैल्यू पुट कर दीजिए, रेट आ गया। यहाँ पे टैक्सेबल वैल्यू देना है। अब टैक्सेबल वैल्यू भी आप उसी तरीके से सेलेक्ट कर लीजिए। टैक्सेबल वैल्यू यहाँ से आके ये चीज़ आ जाइए, कंट्रोल सी करिए, यहाँ पे आके कंट्रोल ऑल्ट we पे और वैल्यू करके यहाँ पे वैल्यू पुट कर दीजिए। नेक्स्ट आपको क्या करना है, सेस अगर है तो सेस डालिए, नहीं है तो नहीं डालिए। अब सारा चीज़ हम लोग डाल दिए हैं। अब यहाँ से जो डेमो डेटा था इस तरह से इसको हम लोग डिलीट कर लेंगे, कंट्रोल माइनस करके इसको हटा दिए। अब इसी तरह से आपका जो डेटा था वो तैयार हो गया है। अब आपको क्या करना है, अब आपको इसी तरह से डेटा सेव कर लीजिए। सेव करने के बाद आपको अब सिंपल सा क्या करना है, आप देखिए जो आप डाउनलोड किए होंगे ना, यहाँ पे डाउनलोड करते समय आपको एक ये मिला होगा, ठीक है, आपको ये one nation one tax offline utility, आप इस पर जैसे क्लिक करिएगा तो आपको क्या करना है, इसको इंस्टॉल कर लेना आपका सिस्टम में। यस करिए, आपका ये जो सिस्टम में आपको इंस्टॉल कर लेना है। नेक्स्ट कर लीजिए, इंस्टॉल करिए, नेक्स्ट करिए, ठीक है। इस तरह से ये एप्लीकेशन इंस्टॉल हो रहा है। इसको आपका सिस्टम में इंस्टॉल ही रहने देना है, है ना। इसको आपको कुछ नहीं करना है। एक बार ऐसा नहीं कि हर एक बार हर एक मंथ में डाउनलोड करना है, ये आपको एक बार डाउनलोड कर लिए तो आपका ये डाउनलोड हो गया सेटअप, तो आप इसको हमेशा हर बार के लिए यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से ये डाउनलोड हो रहा है। देखिए शॉर्टकट क्रिएट हो गया होगा अपने डिस्प्ले पे। अब इसको आप देखिए फिनिशिंग इंस्टॉल, देखिए फिनिश कर देना, फिनिश पे क्लिक कर दिए, ये इंस्टॉल हो गया। आप जब अपना सिस्टम में जाइएगा तो आपको यहाँ पे दिखेगा, आपको यहाँ पे देखिए, आप अगर यहाँ पे आइएगा तो आपको देखिए यहाँ पे ये, ये सिस्टम जो है वो आ गया आपके सामने, ठीक है। तो ये सिस्टम आने के बाद आपको क्या करना है, इस पे आके डबल क्लिक करिए। डबल क्लिक करने के बाद ये ऑन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, ठीक है, ये जो ओपन होने के बाद आपको देखिए यहाँ पे क्या है, upload new invoices after date, क्या है, अदर डेटा फॉर रिटर्न, तो आपको न्यू पे क्लिक करना है। ठीक है, ये सब चीज़ को मैं कर रहे हैं, आपको न्यू पे क्लिक करिए। न्यू पे क्लिक करने के बाद आपको GSTR one select कर लीजिए, उसका जीएसटी नंबर सेलेक्ट कर लीजिए। ठीक है, जो भी जीएसटी नंबर है, तो जीएसटी नंबर सेलेक्ट करने के बाद आप वहाँ पे जीएसटी नंबर पुट कर लीजिए। ठीक है, जीएसटी नंबर डाल दिए। उसके बाद फाइनेंशियल ईयर चूज कर लेना है। फाइनेंशियल ईयर चूज करने के बाद उसका मंथ चूज कर लेना है, कौन सा मंथ है, तो फेब्रवरी है, फेब्रवरी सेलेक्ट कर लिए। एस अगर सप्लायर है तो यस करिए, नहीं है तो नो करके आगे बढ़ जाइए। Is quarterly filer है तो यस करिए, नहीं है तो नो करके आपको क्या करना है, आगे बढ़ना है। बोलता है is aggregate turnover greater than five C R in preceding financial year, अगर है तो यस करना है, नहीं है तो नो करना है। इस केस में नो है, नो पे क्लिक करके आपको क्या करना है, प्रोसीड पे क्लिक करना है। प्रोसीड पे क्लिक, एक पॉपअप आएगा, आप जो भी फील करें उसके बेस पे आपको यस करना है। यस करने के बाद आपको क्या है, यहाँ पे डेटा दिखेगा इंपोर्ट फाइल्स का। ठीक है, यहाँ पे आपको इंपोर्ट फाइल का डेटा दिखेगा। आपको क्या करना है, एक सेकेंड, यहाँ पे प्री था, सॉरी, यहाँ पे आपको क्या करना है, सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे देखिए जो भी, अगर आप B to B credit note debit note का डेटा अपलोड करना चाहते हैं, अमेंडमेंट है, बी टू सी है, जो भी जिस तरह का भी, तो अभी हम लोग क्या किए, बी टू बी किए, तो ये चीज़ हम लोग को अपलोड करना है बी टू बी इनवॉइसेस। तो हम लोग को क्या करना है, इंपोर्ट फाइल्स पे क्लिक करना है। इंपोर्ट फाइल्स पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, ये वाला ऊपर जो है ना बी टू बी और एस ई जेड, ये आपको सेलेक्ट कर लेना है, क्योंकि हम लोग को जो ये डेटा है सी एस बी फाइल वाला, ये डेटा क्या है बी टू बी, यहाँ देखिए B to B S E Z D, तो यही वाला हम लोग को वहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो ये सेलेक्ट कर लिए। अब आपको क्या करना है, इंपोर्ट सी एस बी करना है, जो जो फाइल आप सेव किए यहाँ पे, ठीक है, इसको हम लोग को सेव कर लेना है। ये जो आपका है इसको आपको सेव कर लेना है। सेव करने के बाद यहाँ आ जाइए आप, यहाँ पे, यहाँ पे हम लोग का है, यहाँ पे GSTR one में चल जाएंगे और ये फोल्डर में हम लोग सेव किए हुए हैं, इसको ओपन करिएगा तो यहाँ पे आपका जो है ये डेटा आ जाएगा। बोला successful success return details added आ गया। अब यहाँ पे आप व्यू समरी पे क्लिक करिए। व्यू समरी पे जैसे क्लिक करिएगा तो यहाँ पे बताएगा टोटल नंबर ऑफ इनवॉइसेस आपका 112 है। टोटल जो ये सी जी एस टी इतना आ रहा है, एस जी एस टी, तो इसको वेरीफाई कैसे करिएगा, तो आपका ये जो है देखिए यहाँ पे मेरा यहाँ पे टोटल सी जी एस टी कितना है, चार उनचास आठ सौ, यहाँ पे भी चार उनचास आठ सौ आया। ऑटो कैलकुलेट किया, यहाँ पे हम टैक्स अमाउंट नहीं डाले हैं, यहाँ पे सिर्फ टैक्स रेट डाले हैं, वही चीज ऑटोमेटिक कैलकुलेट किया, चार उनचास आठ सौ, चार उनचास आठ सौ, उनतीस तिहत्तर दो सौ पाँच, उनतीस तिहत्तर दो सौ पाँच, एक सौ बारह इनवॉइसेस है। तो इस तरह से टोटल यहाँ पे आ गया। अब आपको क्या करना है, सारा इनवॉइसेस जब आ गया तो आप यहाँ से जनरेट फाइल पे क्लिक करना है। जनरेट फाइल पे जैसे क्लिक करिएगा तो आपको यहाँ पे जेसन फाइल मिलेगा। आप इसको जेसन पे क्लिक करिए और आपको इसको सेव पे क्लिक करना है। सेव पे जैसे क्लिक करिएगा तो आप कोई भी लोकेशन पे आप उसको सेव कर दीजिए। अब क्या है, आपका जितना उतना सारा जो इनवॉइस था कितना कम टाइम में आपका जो है सारा का सारा ऐड हो गया है ना। तो आपको यहाँ पे देख लेना है। अब आपको क्या करना है, अब आपको वापस से पोर्टल पे जाना है। अब पोर्टल पे जाने के बाद आपको क्या करना है, रिटर्न डैशबोर्ड में जाना है। रिटर्न डैशबोर्ड में जाने के बाद रिटर्न डैशबोर्ड में आने के बाद आपको क्या करना है, मंथ चूज कर लेना है। जनवरी का हम लोग प्रिपेयर किए, सर्च करना है। सर्च करने के बाद आपको क्या करना है, GSTR one है, यहाँ पे ऑनलाइन नहीं Offline पे क्लिक करना है। Offline पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, चूज फाइल। जैसे कि अगर आप पीछे जाके देखिएगा तो कुछ नहीं है, पीछे कोई डेटा नहीं है। जैसे अगर आप एक बार जाते हैं हम लोग, ठीक है, यहाँ पे हम लोग देखते हैं जनवरी है। जनवरी में जाने के बाद क्या है, आपको सर्च करना है, GSTR one में चले जाइए। यहाँ पे देखिए कोई ही नहीं है, हम लोग को बी टू बी एक सौ बारह इनवॉइसेस ऐड करना है, तो अब एक एक करके ऐड कर नहीं सकते, तो हम लोग को क्या करना है, बैक जाना है और प्रिपेयर Offline पे क्लिक करना है, ठीक है। जनवरी सेलेक्ट करना है, जनवरी सेलेक्ट किए, जनवरी सेलेक्ट करने के बाद हमको क्या करना है, यहाँ पे प्रिपेयर Offline पे क्लिक करना है। प्रिपेयर Offline पे क्लिक करने के बाद चूज फाइल पे क्लिक करना है। चूज फाइल पे क्लिक करने के बाद आपको ये जो फाइल जनरेट हुआ था इसको क्या करना है, ओपन करना है। ओपन करते ही ये क्या होगा, ये जो है वो क्या है, प्रोसेस्ड हो गया। एरर क्या है, नॉट एप्लीकेबल, मतलब कोई एरर नहीं है। देखिए बारह अंठावन, बारह अंठावन जो है टाइम अभी का है, तो इस तरह से ये प्रोसेस हो गया। अगर आप पीछे जाइएगा बैक टू फाइल रिटर्न्स में, तो फिर से आपको क्या करना है, यहाँ से जाना है, जनवरी में जाना है, ये आपको सर्च करना है। सर्च करने के बाद आप अगर अंदर जाइएगा तो अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा, यहाँ पे टोटल जो है देखिए 112 इनवॉइसेस आ गया यहाँ पे। अब आपको क्या करना है, इसी तरीके से आपको H S N wise summary भी C S V file use करके, जैसे जो जैसे जो सी एस वी फाइल है, सी एस वी फाइल में जे एस एन वन में चल जाएगा, तो यहाँ पे एच एस एन वाइज जो होगा डॉक्यूमेंट समरी एग्जेम्प्टेड, देखिए एच एस एन है, एच एस एन को फिल कर लेंगे हम लोग, है ना। उसके बाद एच एस एन भी उसी तरह से H, J S N, H S N को भी जे एस एन बना के वहाँ पे अपलोड कर देंगे, उसी तरह से बी टू सी भी कर देंगे। तो इस तरह से आप सी एस वी फाइल को यूज करके आप रिटर्न जो है पूरा का पूरा प्रिपेयर कर सकते हैं। और इसमें एक चीज और क्या देखना है आपको, यहाँ पे आप अगर चाहते हैं कि नहीं हम एक ही बार में पूरा का पूरा जो है B to C, B to B, credit note, debit note सारा एक ही बार में कर लें, तो आपको ये टेम्पलेट यूज करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन हम चाहते हैं कि देखिए बेसिकली क्या है ना कि H S N wise summary अगर है तो बहुत ज़्यादा डेटा टफ नहीं होता है, तो वो आप वहाँ पे मैनुअली ऐड कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट समरी मैनुअली ऐड कर सकते हैं। बी टू बी लेंदी हो जाता है, डेढ़ दो सौ इनवॉइस हो जाता है, जीएसटी नंबर थोड़ा ट्रैक करना, ये सब चीज़ हो जाता है। तो अब आपको क्या करना है, सारा का सारा देखिए एक्सेल से जो डेटा था वो हम लोग को पोर्टल पे आ चुका है, एक एक ऐड करने से हम लोग बच चुके हैं। तो इस तरह से हम लोग Offline utility को यूज करके यूज करना सीखें। Thank you ji, thank you.